Hello students, I am Naveen. Welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पर हमें गिवन है cube root में थ्री ब्रैकेट में cube root x minus one upon cube root x equal to two के बराबर है। तो हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है cube root x plus one upon cube root x की। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि cube root एक्स को ए के इक्वल मान लेता हूँ, ताकि मुझे जब बार बार लिखना हो तो मैं ए लिखूँ और क्वेश्चन को थोड़ा और आसान हो जाएगा इससे। तो मैं पहले इसको लिख लेता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख लिया है कि cube root एक्स जो है वो ए के बराबर है। तो जैसे कि हमें वैल्यू निकालनी है cube root x plus one upon cube root x की, तो यहाँ पर a minus one upon a इसको हम लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो आगे देखिए क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले जो क्वेश्चन में मुझे गिवन है मैं पहले वो लिखूँगा। अभी मैंने क्वेश्चन उतार लिया है। तो अब जहाँ पर हमारा cube root x minus one upon cube root x है, यहाँ पर मैं a minus one upon a लिख लूँगा। अब सबसे पहले क्या होगा कि जैसे कि यहाँ पर cube root है तो जब ये इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो वो यहाँ पर cube बन जाएगा। तो यहाँ पर हम अगले स्टेप में क्या cube root को स्क्वायर के इसको cube बना लेंगे और इक्वल टू के क्रॉस लेकर जाएंगे। देखिए यहाँ पर थ्री और ब्रैकेट में a minus one upon a जो है अब वो टू की cube के इक्वल हो गया। तो टू की cube जो हो गई वो होगी एट हो गई। तो हम इसको दोबारा से अगले स्टेप में इसको एट लिख लेते हैं। अब जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर थ्री जो है वो मल्टीप्लाई की फॉर्म में है, तो ये इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो ये डिवाइड की फॉर्म में चला जाएगा। तो हम इसको इस तरह से दोबारा से लिख लेंगे। तो ये हमारा बन गया है a minus one upon a जो है वो एट अपॉन थ्री के बराबर बन गया है। तो देखिए आगे क्वेश्चन को बढ़ाने से पहले मुझे इसके दोनों तरफ जो है वो स्क्वायर करना होगा। स्क्वायर इसलिए करना होगा, अभी आपको पता चलेगा कि जो मुझे निकालना है उसको निकालने के लिए मुझे इस तरह के स्टेप्स जो हैं वो लेने पड़ेंगे। तो अभी मैं स्क्वायर करता हूँ इसके दोनों तरफ। तो मैंने यहाँ पर दोनों तरफ जो है स्क्वायरिंग कर दी है। अब तो यहाँ पर हम देखेंगे तो a minus one upon a का जो होल स्क्वायर है इसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो कि होगा ए का square minus two a b plus b का स्क्वायर। और यहाँ पर एट अपॉन थ्री का हम स्क्वायर निकालेंगे, यानी कि सिक्सटी फोर अपॉन नाइन हो जाएगा ये। तो आगे हम इसका स्टेप लिखते हैं। जैसे कि देखिए मैंने लिख लिया है a square minus two a b plus b square, ये सिक्सटी फोर अपॉन नाइन के इक्वल है। अब मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं हम यहाँ माइनस टू जो है यहाँ जो है वो उधर जाके वो प्लस टू हो जाएगा और बाकी हम इधर ही लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो टू है वो प्लस का हुआ, तो यहाँ पर रह गया a square plus one upon a square. और यहाँ पर हमने नाइन और वन का एलसीएम लिया नाइन, तो नाइन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो वन आएगा, तो वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फोर यहाँ लिख दिया मैंने। और इसी तरह से वन की टेबल में नाइन जो है नाइन जहाँ पे आता है और नाइन को ऊपर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन। जैसे कि नॉर्मल आप फ्रैक्शन को प्लस करते हैं वैसे हमने इसको ऐड कर लिया और ऐड करके यहाँ पर जो है एटी टू अपॉन नाइन जो है वो हमारा वैल्यू आई है a square plus one upon a square की।
तो अब हम क्वेश्चन को और आगे बढ़ाते हैं। क्वेश्चन को आगे बढ़ाने के लिए अब देखिए हमें क्या करना होगा कि हमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये वाला जो है आइडेंटिटी हमें यूज़ करनी होगी और उस आइडेंटिटी में जो जो हमें मालूम होगा वो हम पुट करेंगे और बाकी जो बैलेंसिंग में है वो हमारे आंसर निकल आएगा। देखिए जैसा कि हमें यहाँ पर गिवन है कि हमें जो आंसर निकालना है वो root three x plus one upon root three x का निकालना है, यानी कि a plus one upon a का अगर आंसर आ जाता है हमारा तो हमारा आंसर जो है वो आ जाएगा। तो पहले मैं आइडेंटिटी लिख लेता हूँ और जो पुट है, जो भी हमें मालूम है वो पुट करके बाकी बैलेंसिंग में देखता हूँ क्या बचता है। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर आइडेंटिटी जो है वो लिख दी है और तो मैं इसको जो सॉल्व हो सकता है वो सॉल्व करा लेता हूँ पहले। तो देखिए जैसा कि यहाँ हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो गया, ठीक ठीक उसी तरीके से जैसे यहाँ पर भी हुआ था ए से ए कैंसिल हो गया था तो माइनस टू बचा था यहाँ पर, उसी तरह से यहाँ पर भी ए से ए यहाँ कैंसिल हो गया तो यहाँ टू बचा है। अब हम इन दोनों को साथ साथ लिख लेते हैं क्योंकि a square plus one upon a square की वैल्यू जो है हमें ऑलरेडी मालूम है यहाँ पर आई थी, वो हम यहाँ पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे हमारा ये वाली वैल्यू जो है इसकी one a plus one upon a की वैल्यू निकल आएगी हमारी। तो हम इसको साथ साथ लिख लेते हैं। तो जैसा कि मैंने साथ साथ लिख लिया है a square plus one upon a square को, ओ वन अपॉन ए स्क्वायर है। तो ऊपर से अगर हम देखते हैं यहाँ पर, इसको अगर हम फर्स्ट मान लेते हैं तो हम यहाँ पर वैल्यूज़ की पुट कर देंगे। यहाँ पर वैल्यू जो है यहाँ पर आ जाएगी हमारी eighty two upon nine plus two, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि ये फर्स्ट से, तो मैंने यहाँ लिख दिया है इसको कि फर्स्ट से आइए, यहाँ पर लिख देते हैं हम one a plus one upon a square जो है वो इसके इक्वल है। अब हम इसको वैसे ही जैसे हम फ्रैक्शन को सॉल्व करते हैं वैसे ही हम इसको सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर। तो देखिए जैसे कि हमने इन दोनों का वैसे ही एलसीएम लिया, नाइन की टेबल में नाइन जो आएगा वन जा पे आएगा तो वन को ऊपर से मल्टीप्लाई करा एटी टू आ गया, वन की टेबल में नाइन जो है नाइन जा पे आएगा तो नाइन को ऊपर से मल्टीप्लाई कराया एटीन आ गया, और दोनों को प्लस करके हंड्रेड अपॉन नाइन आ गया। अब जैसे कि यहाँ पर स्क्वायर है तो स्क्वायर जो है जब वो इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो वो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर जो है जब वो रूट में कन्वर्ट होगा तो वो प्लस माइनस दोनों की फॉर्म में बनेगा, तो इसको हम लिख लेते हैं इसको। तो यहाँ पर जो है वो स्क्वायर जो है वो उधर शिफ्ट हो गया है तो वो रूट में कन्वर्ट हो गया, और जब इसका जो आंसर निकलेगा वो हमारा दो तरह से निकलेगा, जैसे हंड्रेड का स्क्वायर टेन हो गया और नाइन का square square root sorry square नहीं, हंड्रेड का स्क्वायर रूट टेन और नाइन का स्क्वायर रूट थ्री। तो ये जो आंसर आया वो हमारा प्लस और माइनस दोनों की फॉर्म में आया। इसका मतलब ये है कि a plus one upon a की जो वैल्यू होगी वो प्लस टेन अपॉन थ्री होगी और माइनस टेन अपॉन थ्री होगी, तो उसके दो आंसर होंगे। तो जैसा कि हमने शुरू में माना था कि आ, जो a है वो cube root x है, तो यहाँ पर हम इसको दोबारा से लिख लेंगे उसी फॉर्म में जहाँ से हमने इसको लेट किया था उस। तो देखिए जैसा कि आ, A plus one upon a का आंसर आया हमारा प्लस माइनस में टेन अपॉन थ्री। तो यहाँ पर हमारा ए जो है वो cube root x था, जैसे कि हमने लेट किया था, ये देखिए सबसे ऊपर यहाँ पे ये cube root x ए के बराबर है, तो इसीलिए हमने यहाँ पर क्या किया कि ए की जगह पर हमने दोबारा से cube root x रख दिया, और जब cube root x plus one upon cube root x की जो वैल्यू इसलिए मानी जाएगी टेन अपॉन थ्री है, और वो प्लस और माइनस दोनों की फॉर्म में है। तो इस तरह से हमारा जो है वो आंसर सॉल्व आउट हो जाता है। तो आप भी प्रैक्टिस कीजिए ऐसे और क्वेश्चंस, और नई वीडियोस आने वाली हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।